नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा कि मैंने महसूस किया है कि कांग्रेस में कुछ ऐसे नेता हैं जो भगवान राम से नफरत करते हैं। ये नेता हिंदू शब्द से ही नफरत करते हैं। वे हिंदू धार्मिक गुरुओं का अपमान करना चाहते हैं। अगर पार्टी नरेंद्र मोदी को कड़ी टक्कर देना चाहती है तो प्रियंका गांधी को पीएम फेस बनाए। पाँच राज्यों में होने वाले चुनाव के स्टार प्रचारकों की लिस्ट में नाम न होने पर प्रमोद कृष्णम बोले, इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। हो सकता है कि पार्टी नेतृत्व हिंदुओं का समर्थन न चाहता हो। ये भी मुमकिन है कि उन्हें एक हिंदू गुरु को स्टार प्रचारक नियुक्त करने के मकसद में कुछ खामी नजर आती है। यह पार्टी का फैसला है। उन्होंने 10 नवंबर को एक इंटरव्यू में ये बात कही। कांग्रेस नेता प्रमोद कृष्णम से पूछा गया कि कुछ नेताओं के मंदिर जाने को बीजेपी धार्मिक पर्यटन बता रही है। जवाब में उन्होंने कहा कि मंदिर जाने से कोई हिंदू नहीं बन जाता या सिर्फ मस्जिद में जाने से कोई मुसलमान नहीं बन जाता। जो ईसा मसीह में विश्वास नहीं करता वह ईसाई नहीं हो सकता। उसी तरह जो भगवान राम से नफरत करता है वह हिंदू नहीं हो सकता। दुनिया जानती है कि राम मंदिर निर्माण को रोकने के प्रयासों ने सनातन धर्म में विश्वास करने वालों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई। इस तथ्य पर कोई पर्दा नहीं है कि भगवान राम से कौन प्यार करता है या कौन नफरत करता है। कांग्रेस नेता ने इंडिया गठबंधन पर बात करते हुए कहा, इसका मकसद मोदी और भाजपा सरकार को हटाना था। यह अफसोस की बात है कि विपक्षी गठबंधन मोदी से नफरत करते करते देश से नफरत करने लगी है। उन्होंने कहा कि गांधी परिवार के बिना कांग्रेस का कोई अस्तित्व नहीं है। देश में इंडिया गठबंधन और सारे विपक्ष के पास प्रियंका गांधी के अलावा दूसरा लोकप्रिय नेता नहीं है। फैसला तो कांग्रेस को करना है। अगर कांग्रेस नरेंद्र मोदी को कड़ी टक्कर देना चाहती है तो प्रियंका गांधी को पीएम फेस बनाया जाए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।